हैप्पी न्यू ईयर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज अपन देखने वाले हैं आर तैंतीस सौ मशीन का जो ड्रे डेक प्रॉब्लम होता है, जो कैसेट होती है उसका डेक प्रॉब्लम होता है, वो देखेंगे कि वो उठाता नहीं है, पेपर उठाता नहीं है और दिखाता भी नहीं है, सिलेक्ट भी नहीं हो पाता, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो।
तो तीन रुपए के नहीं आती, पाँच पाँच रुपए की है, पाँच रुपए। पाँच रुपए की।
यहाँ पे दो डेस्क थे, एक डेक अच्छी तरीके से काम कर रहा था और दूसरा जो है वो पेपर नहीं उठा रहा था। ये देख सकते हो आप, ए फोर पेपर सेट नहीं हो रहा है।
काट
तो यहाँ पे मैं ट्रे निकाल लेता हूँ और फिर से लगाता हूँ, तो आप देखते हो।
लाओ।
इसका साउंड साउंड भी आप देख लो। ठीक है दोस्तों, अभी अपन इस मशीन के ऊपर शस्त्र क्रिया करेंगे।
बंद।
सबसे पहले आपको ये सभी Covers निकालना पड़ेगा, ये जितने भी आजू-बाजू वाले Covers है वो निकालना पड़ेगा, तभी जाके वो डेक निकल पाएगा। ये सभी कनेक्शन निकालना है जो वहाँ से कनेक्टेड थे। तो ये सबसे पहले बाईपास का कवर निकाल लिए, उसका एक कनेक्शन है वो जो रजिस्टर से कनेक्टेड होता है। ये मैंने पिन निकाली उसकी। बाद में सभी नट्स निकालना है जैसे मैंने video में बताए थे। लेकिन एक बात ध्यान रखना है, ये सब करते समय आपको मैक्सिमम टाइम सिर्फ मैकेनिकल को ही बुलाना पड़ेगा, क्योंकि आप यदि घर पे कर, कर, कर रहे हो तो आपका एक गियर भी ढीला हो सकता है, जिसके कारण आपकी मशीन स्टार्ट बराबर नहीं हो पाएगी या फिर डेक काम नहीं करेगा। मैं रिकमेंडेड तो नहीं करूँगा कि आप ये काम करें, लेकिन आपको बता देता हूँ कि प्रॉब्लम कौन सा होता है। ये निकालने के बाद ये पूरा का पूरा कैसेट यूनिट बाहर निकलता है। आप video पे देख सकते हो कि किस तरीके से मैं निकाल रहा हूँ, उसी तरीके से आपको निकालना है यदि आप कर रहे हो तो।
सबसे पहले अभी ये निकलने के बाद, ये निकालने के बाद आपको ये PCB निकालनी होगी ऊपर वाली। ऊपर वाली सभी नट बोल्ट निकाल लेता है और वो कनेक्शन जो लगे हुए हैं वो भी निकालना है। ध्यान से काम करना है, यदि कोई कोई भी पॉइंट ना रुक निकल जाए। आप इसका फ़ोटो निकाल के भी रख सकते हो। पहले सबसे पहले तो फ़ोटो निकाल के ही रखो ताकि आप नेक्स्ट टाइम यदि गलती से भी कोई कनेक्शन रह गया तो आप अपने मोबाइल के फ़ोटो में देख सकते हो कि यहाँ का कनेक्शन निकला हुआ है तो आपको लगाना है। तो फ़ोटो निकाल कर रखोगे तो आपके पास प्रूफ रहेगा पिछले वाले कनेक्शंस का। ये निकालने के बाद आपको वो बेल्ट जो है, इसके नीचे एक बेल्ट रहता है, उस बेल्ट का साइज़ जो है वो थोड़ा लंबा है तो उसके कारण कुछ कनेक्शन नीचे से है, कुछ ऊपर से है, तो वो आपको निकालना पड़ेगा, प्रॉपरली निकालना पड़ेगा। जैसे मैं निकाल रहा हूँ वैसे ही निकालना है। आराम से आपको अभी ये ऊपर का कवर निकालना है, क्योंकि इसके नीचे है पूरा गियर्स, गियर बॉक्स, इसको गियर बॉक्स बोलते हैं, कैसेट का गियर बॉक्स। तो ये गियर बॉक्स के पूरा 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 गियर बॉक्स आपको दिखेगा। तो आराम से निकालना है ताकि कोई कन टूट ना जाए, कोई पार्ट टूट ना जाए। इस तरीके से गियर बॉक्स होता है। यहाँ पे आपको एक छोटा सा मैं मार्क करके दूंगा, ये मार्क जो दिख रहा है आपको, ये वाला छोटा सा स्प्रिंग का कनेक्शन टूटा हुआ है, जिसके कारण वो पेज को उठा नहीं रहा है। ये वाला स्प्रिंग जो है उसका कनेक्टर टूटा हुआ है तो वो लटकेगा नहीं, तो लटकेगा नहीं तो फिर डेक को उठा नहीं पाएगा।
तो इसके कारण यही प्रॉब्लम था कि ये स्प्रिंग का जो कनेक्टर है वो टूटा हुआ है, जिसके कारण वो स्प्रिंग निकल चुका है। तो अभी इसके इसको अटैच करने का कोई उपाय नहीं है। उपाय करना है तो आपको जुगाड़ करना पड़ेगा, लेकिन वो बहुत ही रिस्कली काम है। 90 परसेंट वो अनसक्सेसफुल होता है, सिर्फ 10 परसेंट सक्सेस हो जाता है। तो मैं इसमें टेम्परेरी काम कर देता हूँ, जैसे मैं दिखाता हूँ कि मैंने टेम्परेरी काम कर दिए। देख सकते हो कि उसके बाजू वाली इसको मैंने स्प्रिंग लगा दी। ये टेम्परेरी काम आप कर सकते हो, जिसके कारण वो ट्रे चालू हो जाता है। तो अभी मैं इसका ये सब कुछ देख लेता हूँ कि प्रॉपरली कनेक्टेड हुआ है कि नहीं हुआ है, कोई गियर्स तो ढीला नहीं हुआ है या फिर कोई लॉक वगैरह ढीला नहीं हुआ है। तो ये सब मैं चेक कर लूँगा और ऊपर का कवर लगा दूँगा। जैसे मैंने निकाला था वैसे ही आपको लगाना है, आराम से ध्यान से लगाना है, कोई भी पार्ट्स निकल ना जाए। तो आप देख सकते हो वो छोटे-छोटे गुंडियाँ भी होती है, छोटे-छोटे लॉक्स, छोटी-छोटी गुंडियाँ, तो फिर वो भी आराम से लगाना है। यदि आपको मेरा ये video pasand aaye तो Like कर दो, Share कर दो, Subscribe कर दो और बताओ कि आप इस चैनल के थ्रू भी बहुत सारी चीज़ें, रिपेयरिंग वाली चीज़ें सीख सकते हो। मैक्सिमम टाइम ऐसा ही होता है कि वो स्प्रिंग का जो कनेक्टर है वही टूटता है। आपने देखा होगा कितना छोटा सा कनेक्टर था, तो वो छोटा सा कनेक्टर मैक्सिमम टाइम वैसा ही होता है कि वो टूट जाता है। वो टूटने के बाद फिर लगता नहीं है, तो आप टेम्परेरी काम चला सकते हो उस तरीके से, क्योंकि ये जो बॉडी है ये बॉडी सिंगल में मिलना मुश्किल है, इम्पॉसिबल है तो इम्पॉसिबल है नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इसलिए लोग सीधा रिकमेंडेड करते हैं कि आप ये दस हज़ार का यूनिट, लगभग दस हज़ार का यूनिट आता है, तो ये दस हज़ार का पूरा का पूरा यूनिट आप डाल दो। तो आप फिर भी दस हज़ार खर्चा ना करते हुए भी इसको रिपेयर कर सकते हैं इस, इस तरीके से। आप इस तरीके से उसको मैनेज भी कर सकते हैं। अभी पूरे का पूरे कनेक्शन लगा लेना है जैसे अपन ने निकाले थे। यदि आपने फ़ोटो निकाल ली होंगी तो आप देख लो कि किस तरीके से आपने कनेक्शन निकाले थे, कौन-कौन से निकाले थे, कहाँ कहाँ पे कनेक्टेड थे। ये वाला video बहुत ही लेंदी होगा क्योंकि इसका हर एक पार्ट आपको दिखाना ज़रूरी है। यदि आपको एक एक पार्ट यदि मैं दिखाऊँ तो ही आप इसके आगे आगे का सोच सकते हो, क्योंकि मैं इसकी स्पीड भी नहीं बढ़ा सकता, तो इसके कारण ये video बहुत ही ज़्यादा लंबा हो रहा है।
ये पूरा सिस्टम हो गया है रेडी। तो जैसे निकाले थे वैसे ही लगा देना है। धीरे धीरे आराम से खींचना है क्योंकि ये बहुत ही टाइट फिट होता है। तो निकालते समय भी आपको आराम से निकालना है, थोड़ा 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 खींच के निकालना है। ये बहुत ही टाइट फिट होता है। photo निकाल लिए होंगे तो एक बार देख लो कि किस तरीके से कनेक्शन लगे थे। मैंने वो लगा लिए। सभी नट बोल्ट ज़्यादा टाइट नहीं करना है ताकि नेक्स्ट टाइम में निकले ना। यदि आप ज़्यादा टाइट करोगे तो नेक्स्ट टाइम वो नट बोल्ट नहीं निकल पाएंगे, तो फिर वो निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत जाएगी। तो आपको ढीले ही रखना है, थोड़े बहुत ढीले ही रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। इसके बाद वन बाय वन आप सभी Covers लगा लो जैसे जैसे निकाले थे, मतलब स्टेप बाय स्टेप, जैसे पहला वाला कवर, दूसरा वाला कवर, तीसरा वाला कवर, स्टेप बाय स्टेप निकाले थे, वैसे ही स्टेप बाय स्टेप आपको लगाना भी है। जो सबसे आखिर में लगाया होगा तो वो सबसे पहले लगाना है, सबसे आखिर में जो निकाले होंगे आपने वो सबसे पहले लगाना है। उसके बाद सबसे पहले जो कवर निकाले होंगे वो सबसे आखिर में लगाना है। तो आपको ध्यान में से वो सब काम करना है।
फिर मैं फिर से बात बताना वाला हूँ कि ये काम जो है आप किसी भी रिपेयरिंग करने वाले को या फिर इंजीनियर्स को बुला के ही ये काम करें। खुद करोगे तो मैं रिकमेंडेड नहीं कर सकता कि आप खुद करो, फिर भी आप खुद कर रहे होंगे तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा कि यह एक भी पार्ट गलत ना हो या फिर दिक्कत ना वो टूट ना जाए। तो ये जो अपना जो सैकेट का बॉक्स जो है, गियर बॉक्स जो है सैकेट का, वो कैसेट का से गियर बॉक्स बहुत ही ढीला और नाजुक होता है। यदि एक भी गलती हो जाए तो वो टूट सकता है, टूटने के बाद वो काम नहीं करेगा, तो मैं रिकमेंडेड नहीं कर सकता। अभी मैं फाइनल कॉपी दिखा देता हूँ आपको, आप देख लो फाइनल कॉपी लगभग हो चुका है पूरा। मैंने मशीन को ऑन कर दिया, आप देख सकते हो अभी वह दिखाएगा।
रडाचा दिवस निघाला.
हा?
रडाचा दिवस निघाला.
काहून?
बाबा म्हणे बाबा ते त्या काटकर काकाच्या लग्नाला जायचं आहे का?
का?
लग्नाला जातो म्हणे नेतो म्हणे म्हणतो म्हणे. मी म्हणलं नको नेऊ नको नेऊ बा म्हणलं आता कोरोना वाढला म्हणलं म्हणलं इकडले तिकडले लोक येते म्हणलं. तिथं का त्याला न्यायला म्हणलं. आई मग काय सांगते काय का
अभी आप देख सकते हो वो जो सैक कैसेट है वो मैं लगाऊंगा अभी।
तर मग बाबांना अशा गोष्टी केल्या. तर तुझा काही मरून गिरून गेलो तर मग बा आईला दिसेना. लागलं रडायला कायले तुम्ही असं बोलता की कायले तुम्ही असं म्हणता.
ये देख लो आप, इसने पेपर उठा लिए। अभी मैं दो प्रिंट निकाल के दिखा देता हूँ।
दोनशे रुपयाची बर्फी बिर्फी झाली का?
दोनशे रुपये केले.
ये देख लो आप, पहला वाला ट्रे जो बंद पड़ा हुआ था वो चालू हो चुका है। इसमें तो यदि आपको video pasand aaye तो Like कर दो।
घेतली.